हाय गाइस, कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सब लोग खुश होंगे एंड अपने अपने घर में मौज ले रहे होंगे। तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि sylveon के सारे अटैक्स, उसके क्या क्या अटैक्स एंड कैसे कैसे उसको यूज़ करना है। sylveon की एक सबसे ख़ास बात यह है कि एनिमीज़ को डैमेज देते समय वो खुद की अपनी एचपी भी रिकवर कर सकता है, प्लस वो इनविजिबल भी हो सकता है थोड़े टाइम के लिए, प्लस उसके जो अटैक्स है वो ऑटो एम भी लग सकते हैं, मतलब वो अपने आप जाके एनिमीज़ को भी लग सकते हैं। तो हम देखेंगे लेवल वन से लेके जैसे जैसे उसके लेवल इंक्रीज होते हैं तो कौन कौन से अटैक्स आते हैं। हम अल्टरनेट अटैक्स भी देखेंगे कि जो हमें ऑप्शन आता है कि दो अटैक्स में चूज़ करने का, वो सारे अटैक्स हम आज डिटेल्स में देखने वाले हैं। तो लेवल वन से लेवल फोर तक जो sylveon को हमें जब स्टार्ट होती है तो हमें दो अटैक दिए जाते हैं, first swift and second baby doll, plus उसका बेसिक अटैक तो है ही। तो हम समझते हैं कि what is this baby doll eyes attack. तो नाम से हमें uh, मुझे मुझे लगा ही था कि नाम से आप सबको यही गाना दिमाग में आएगा, but no, baby doll eyes एक uh, hindi में बोला जाए तो एक नशीली टाइप का अटैक है जिसको यूज़ करने के बाद एनिमी का थोड़े टाइम के लिए स्पीड कम हो जाता है, प्लस उसको डैमेज भी डील होता है। And baby doll eyes attack ये एक लॉन्ग रेंज अटैक है, तो ये टेंशन मत लेना कि एनिमी दूर है तो हम क्या करें। sylveon एक mid range and long range attack player है, तो ऑफकोर्स उसके अटैक्स लॉन्ग रेंज होने ही वाले। सेकंड sylveon का अटैक है वो है swift. अब swift attack क्या है कि इसको यूज़ करने के बाद आपको फोर स्टार्स मिलते हैं एंड वो अपने आप जाके एनिमीज़ को हिट करते हैं। लिटरली आप जिस डायरेक्शन में देख रहे हो एंड आपको देखने की भी ज़रूरत नहीं है, अगर वो डिटेक्ट कर लेता है, अगर उस जोन में एनिमीज़ चला आता है तो वो अपने आप स्टार्स जाके उसको हिट जा हिट होते हैं। एंड जैसे जैसे आप अपनी आपके sylveon की लेवल बढ़ेगी वैसे वैसे उस उस स्टार्स का डैमेज भी बढ़ता जाता है। प्लस तीसरा जो अटैक है वो तो बेसिक अटैक सबको पता ही है, वो एक बेसिक अटैक एक, एक टाइप का एक सिंगुलर अटैक है जो काइंड ऑफ क्लोज रेंज में आप उसको मार सकते हो। नाउ जैसे ही sylveon की लेवल फाइव हो जाती है तो उसके दो नए अटैक्स अनलॉक होते हैं। बेसिकली एक अटैक बट उसके दो अल्टरनेट वर्जन्स आपको मिलेंगे। एक है hyper voice and second है mythical fire. तो पहले समझ लेते हैं what is this mythical fire. तो जैसे swift attack को देखना वै, देखा वैसे ही mythical fire है, बट इसको यूज़ करने के बाद आपके sylveon की तरफ चारों तरफ एक फायर टाइप फायर टाइप चार फायर्स मिलती है एंड वो भी अपने आप जाके एनिमीज़ को हिट होती है। बट swift से mythical fire काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है एंड काफ़ी ज़्यादा डैमेज डील होता है। तो यही sylveon की खास बात है कि उसके attacks ऑटो एम है, वो ऑटोमेटिकली जाके एनिमीज़ को हिट होंगे। बट ये एक डिसएडवांटेज आप कह सकते हो कि आप वो attacks को कंट्रोल नहीं कर सकते कि वो किसको जाके हिट होगा। It will just algorithm ही ऐसा है कि जो भी उसके जोन में आएगा वो उसको जाके हिट कर सकता है, चाहे वो वाइल्ड पोकेमॉन भी क्यों ना हो। अब सेकंड है hyper voice. I know hyper voice को सुन के आपको hyper voice is kind of a similar to the clip that you have uh, seen just now, but uh, इसमें <laughs> बंदे उड़ नहीं जाते हैं, बट इसमें डैमेज डील होता है। एंड hyper voice की एक सबसे खास बात है कि जितना बंदा दूर होगा उसको उसको उतना ज़्यादा डैमेज मिलेगा। ये उनके डिस्क्रिप्शन में लिखा है, मैं कोई मन से बाबा नहीं हूँ जो मन से बातें बता रहा हूँ। मैंने लिटरली डिस्क्रिप्शन पढ़ा है उनके सारे attacks का उनकी वेबसाइट पे जाके, तो वहाँ पे उन्होंने लिखा है कि hyper voice sylveon का जितना एनिमी दूर होगा उतना ज़्यादा उसको डैमेज मिलेगा। अब जैसी ही sylveon की लेवल सिक्स होती है तो उसके और एक और दो attack अनलॉक होते हैं बेसिकली, एक बट उसके उसके दो अल्टरनेट वर्जन। तो फर्स्ट है draining kiss. अब भाई नाम से कुछ गलत मत सोच लेना। <laughs> draining kiss attack ये है कि जब इसको यूज़ करने के बाद sylveon एक हार्ड टाइप हार्ड टाइप कह सकते हैं कि हम हार्ड टाइप गोली गोली कह दो, क्योंकि हार्ड टाइप पता नहीं उसका नाम क्या है, एक हार्ड टाइप गोली वो छोड़ता है एंड वो एनिमी को हिट करके बैक एंड फोर्थ होता है। मतलब वो एनिमी को हिट करेगा फिर आपके पास आएगा, फिर एनिमी को हिट करेगा एंड फिर आपके पास आएगा। वो एनिमी को जब हिट करेगा तब उसको डैमेज देता है एंड जब वो आपसे खुद से टकराता है जो यूज़र है तो उसकी एचपी इंक्रीज करता है। सबसे अच्छी बात यह है कि एट the same time ये चलता रहता है कि वो एनिमी को भी हिट करेगा, उसकी एचपी भी खाएगा, प्लस जो यूज़र है उसका उसकी जो हेल्थ है वो भी बढ़ाता रहता है। एंड अगर एनिमी उस जोन से बाहर चला जाता है, draining kiss attack के जोन से बाहर चला जाता है, तो वो वो जल्दी uh, मतलब वैनिश हो जाएगा attack. एंड जितना ज़्यादा वो जोन में होगा उतना वो एक्स्ट्रा टाइम मिलता है उसको attack को करने में। अब और एक attack जो अनलॉक होता है वो है काम माइंड। अब काम माइंड ये attack ऐसा है कि इसमें एनिमीज़ को डैमेज तो नहीं दे पाओगे आप, बट काम माइंड जब attack अनलॉक होता है तो आप अपने जो स्पेशल मूव्स है, आप अपना जो स्पेशल डिफेंस है उस पर बेसिकली फोकस करने के लिए ये attack बनाया गया है। तो इस attack से क्या होगा, थोड़े टाइम के लिए जो जो भी एनिमी आप पे attack करेगा वो attack ऑटोमेटिकली नलीफाइड हो जाएगा, मतलब उसका आपको डैमेज उस उस जो भी कुछ समय के लिए होता है, I guess seven second या फाइव सेकेंड, दोनों में से कुछ एक नंबर है मैं भूल गया, फाइव सेकेंड या सेवन सेकेंड, उसमें कि उसमें बीच में आपको ये attack मिलता है। एंड इसके आप फोकस कर, बेसिकली ये attack इसलिए बनाया गया कि आप अपने यूनाइट मूव पे ज़्यादा फोकस कर पाओ, उसके परसेंटेज बढ़ा पाओ, तो इसलिए ये काम माइंड attack है। और अब जैसे ही sylveon लेवल एट पे चला जाता है तो उसकी यूनाइट मूव जो है वो अनलॉक हो जाती है। तो इसकी यूनाइट मूव क्या है, जैसे ही आप क्लिक करोगे तो sylveon हवा में एयर में जंप करता है, थोड़े टाइम के लिए इनविजिबल हो जाता है, प्लस अपनी जो एचपी है वो उस उस टाइम में इंक्रीज कर लेगा। एंड जैसे ही वो जहाँ पे लैंड होगा तो उस लैंडिंग का जो भी एरिया होगा ना, उस एरिया के जो भी पोकेमॉन्स है उनको डैमेज मिलेगा। तो यूनाइट मूव में तीन चीज़ें होती है। फर्स्ट, sylveon हवा में उड़ के थोड़े टाइम के लिए इनविजिबल होता है। सेकंड, अपनी एचपी बढ़ा लेता है। एंड थर्ड, जैसे ही वो लैंड होता है तो उस जो भी एरिया सर्कल का एरिया बनेगा उसके पोकेमॉन्स को वो डैमेज देगा, चाहे वो वाइल्ड पोकेमॉन्स हो या चाहे वो अपोजिट टीम के पोकेमॉन्स हो। तो गाइज ये थे sylveon के सारे attacks. I like Sylveon very much क्योंकि फर्स्ट तो इसकी स्कोरिंग एबिलिटी बहुत ज़्यादा है, प्लस इसका सपोर्ट बहुत ज़्यादा है, ऑफेंस भी काफ़ी अच्छा है, ये mid range and long range player भी है, प्लस ये एनिमीज़ को attack देते देते ही साथ अपनी खुद की एचपी भी रिकवर कर लेता है। एंड बहुत सारे बंदे अब sylveon को यूज़ करना स्टार्ट किए। ये pokemon unite में टेन थाउजेंड कॉइन्स को मिलता है, आप ज़रूर यूज़ करना। प्लस कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको sylveon का कौन सा attack है वो सबसे ज़्यादा पसंद है, एंड आप sylveon को sylveon को यूज़ करके आपने मैच में कितने गोल मारे। So guys this is all for today. I hope इस ये ये वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव रहा होगा, आपको sylveon के attacks के बारे में पता चला होगा। We will meet in next video, until then peace out.